तो चलिए आज कि हमारी इस ओन्लाइन क्लास में हम डिसकॉस करने जा रहे हैं पावर भी आए और सुनीब जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूगा कि आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर ले अलग प्लस आज से मैं परमीशन ने दिया है लाइस्ट ने पताया के लिए आपको अगे डिटा में हां मोर पर जाए मोर फाइल है इसमें एक्समेल फाइल आपने कर लिया सीविए लिया इक्सेमेल को भी आप पर डेटा थो नहीं है लेकि ने किलिक किजिए आप यहां से लोड कर लेज़ेगा आपका ठीक है सर, उतिरा से json file भी होती है, अपने पास json file तो है नहीं, बना मैं कड़कर दिखा देता आपको, लेकिन इसलेक्ट करके आप json normal file टेक्स करते हैं, उसी सरस json भी कर सकते हैं, कोई प्रॉलम नहीं, ऐसी pdf की बात करें, अगर data आपका pdf में है, तो pdf को भी लोड कर सक सकते हैं, बड़ pdf में दिक्कत क्या होता है, कि pages की हिज़ाब से tables बनते हैं, ठीक है, हाँ, जैसी कि for example मैं एक छीपल सा data आपको यहाँ, पीडियेक में बना चुदा ही देता हूं, और यहाँ पे मैं product 1, 22, product 2 इस तरह से कर देता हूं, और मैं name यहाँ पे चल देता हूं, औ और यहाँ पे हम कुछ numbers दे देते हैं, और इसे कर लिए, copy कर दिया, आपके हम इसको paste कर देते हैं, इसको हम save as, किसी एक जगा पे, मालीजे मैं Google Drive में चला जाता हूँ इसमें मैं मालीजे कर लिया data के नाम से और मैं इसमें PDF सेलेक कर लेता हूँ तक PDF format में सेव हो जाए ठीक है PDF format में सेव हो गया और एक खुल गया ताकि देख भी ले कि कही सारे pages में आ गया है आगे ना अब मैं इसको क्लूज करता हूँ और वा पस पावर भी पर आता हूँ PDF है हमने किया और connect किया और अपने लोकेशन पे चले जाए जहां आपका PDF सेव है मैं लोकेशन पर चला जाता हूँ और इसको सेलेक करता हूँ और ओपन करता हूँ यह आद देखिए आपके कई सारे PDF फॉर्मिक में अब करता है कि यह दिरीड करता है होता है कि आपके डेटा में पीडियस में होता है कि टेबल फॉमेट भी होते है आप आपने एक एक रिपोर्ट लिया जिसमें उपर में हेडिंग से और नीचे टेबल दिया हूँ तो टेबल को रीट करता है फ्यू डिटा को रीट करता है पीज को हाँ पेज में जो टेबल था उसको रीट कर दिया अपीर पेज को भी है हाँ तो टेबल में क्या हूँआ कि जो टेबल होगा वो डेटा टेबल जो बना ओंगा ओगा और पेज में क्या होगा कि अब कि अब कि अब करने का और आप सिसमें नहीं आप इसको जब लोड करोगे तो यह आपको अलग-अलग टेबल में लोड होगा यहां पर कमाइंड करने का कोई आपसन नहीं है जीनकरकों फोलग करते हैं तो गुगलज सीट आपको खूल किया रहाता है थिक है इस इसमें इसमें कुल करता है कि आप इससों लोड करने से पहले कोई कल्कुलेशन करना चाहे तो इसमें आप तक बना साब कर सकते हैं इसमें और भी बहुत चीज़ा है लिए सब चीज़े बारे में में आपको लास्स क्रासे में बताएंगे है ठीक है है अलो है इसके बारे में हम आपको आगे इसके बारे में आगे हम बताएंगे अब यहां के लोड एंड क्लोज पर चले आते हैं एक सब्सक्राइब कीजिए तो आपने देखा टेवल्स को किस तरह से लिया और इसके उपर आपने रिपोर्ट्स को बनाएंगे पर इसमें डेटा कॉंसिडेट नहीं हुआ ताकि सम्दे मनने में दिक्कत होगी तो इसमें हम आगे बतायों उसमें चीज़स समझा देगे कैसे इसको कमएंड कर सकते हैं ए ने चीज़से इसके दिश्य में फोल्डर है मैं एक बागी डेटा नहीं होना चीछ तो हमारे MF के अंदर डेटा है इस डेटा में मेरे पास पांच जो है फाइल है अब मैं पावर भी आई में मैं यहां गेट डेटा पे जाता हूं गेट डेटा में अगर मैं मोड पे आता हूं और यहां फॉल इस फाइल में हम फोल्न को सकते हैं और पास में हम जाते हैं इसमें फोल्न में डीटा को स्लेक करेड़े हैं तो यहां भी क्या होगा कि सारे फाइलों का लिस्ट हो जाएगा अगर मैंने लोड पे क्लिक कर दिया तो जस्स जो आपको दिख रहा है फाइल का प्रूवा डेटा आजए को मैं कमाइन विक्लिक किया कमाइन लोड में क्लिक किया तो यह क्या करेगा इसके अंदर की सारा डेटा एक के निचे एक की विचे डाल जाल लेगा कि यहां देख सबसे हाइस कॉलन है मिस सिंग हो है है तो आप हाइस सबक्राइब करें और है है तो है क्या है तो इसे कि मान भीजिए न कि आपके पास एक फुलनेट है में पास इस फुलनेट में पास कई सरह फाइल मतलब यह समझेगे की मैं की आपके पास आपकी कम्पनी जो है वो बांच सिटी में काम करती है अब पांचों सिटी का सेल्स का रेटा आया हुआ अब आपको इस पर analysis करने के लिए सारे city का data copy करके एक के नीचे एक के नीचे paste करके एक consolidated data बुराना होता है समझें तो ए चीज आप power BI के अंदर ही कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं gate में आईए more पे जाईए संदीप जी मिलेवा जा रही है आपको hello वो आपकी internet speed का मुझा तो यहाँ पर देखे क्या होगा कि हम यहाँ folder को select करेंगे राइट okay करते हैं यहाँ पर आपको folder path देना है तो यहाँ location पर गया और folder के path दे दिया दे दिया यहाँ दर समय में आ गया इस फोल्डर में जितने भी फाइल्स हैं सब का लिस्ट आपके लिस्ट आपके लिस्ट में इसके अंदर का डेटा चाहिए तो यहाँ कमाइन में क्लिक करेंगे लेकि कमाइन में क्लिक करेंगे लेकिए कि मेरे पास फाइल में डेटा है ना तो सारे डेटा एक जैसा नहीं है इसमें क्या है कि एक एफसल में जो है पांच चान डेटा है यह तो कमाइन करते समय यह जिर्वार दिन रखेगा combine and load में किजिए जिसके ध्यान लखेगा कि आपका जब सबसे highest column का data है उसको select की दे और उसको click की दे उसके according to data load कर देगा तो जिसमें जो column नहीं होगा उसमें blank कर देगा जो column में data होगा उसको combine लखेगा कि में गलत फाइल लेता है या फाल है आपका फाल अब इसमें देखेए कि माही का डेटा नहीं था तो और ग्राइट में पांसव अब डेटा फाइल में नहीं था तो इस ता से चाहँ पुर्वाल कि रेटा करते हैं लिए अ जो आपको समझिदा आ गया कि इसमें आप कैसे कैसे करेंगे अब एक शर्पॉइंट का है कि वी डेता लेना है तो ले सकते हैं कि अ अब आचे डेटाबेस तो डेटाबेस भी डिफेर्ट डेटाबेस आपकों साइटाबेस यूज करते हैं से ओके सेल्स फोर्स आपका आपका यहां रहा सेल्स फोर्स होगा है इसमें देखा तो मैं इसमें इसमें स्पेश इन्पर्टी इमाजोन सैब और इस्टरम आपका आपका आउनलेंग सर्विजिस में जहां देखें आपकों सेल्स ने कर सकते हैं यहां से एक्सेस ले लीजिए एस्क्यूल लेजिए बाद उचीज आपके पास रहा चाहिए पैतन है बहुत सारे चीज़ में सैप है आप करेक्ट कर सकते हैं यह सब डेटाबेस में पास है नहीं तो मैं करके नहीं दिखा सकता फिर पावर प्रेटफॉर्म अगर आपको पावर डेटाशेट्स मिलेंगी तो वहां से भी आप ले सकते हैं आप अजूरे को यूज करते हैं तो अजूरे से रेटा को ले सकते हैं और तीस आउनलाइन सर्विस देशेटे से आपने वोला कि सेल्सफोर्स तो मेरे पास सेल्सफोर्स तो है नहीं बड़ आपके पास है तो आप करनेक करके चेक कर लिजेगा ठीक है उसके अलावा यहां पर बहुत सारे चीजे हैं जो कि आप यूज कर सकते हैं जैसी की अब लोगे से क्या करना है तो बहुत साए कंपनियास फेस्बूक पे लिंकेंड में गुगल एडिक्स में क्या करती है अब अब अदर पे आते हैं अदर में जैसे की बेप से कोई डेटा लेना है विपसाइड से बेप की जो बेप पेज है उससे कोई डेटा लेना है तो अब इस पी क्लिक कीजिए क्लिक करनेक बार आपको बुलेगा विपसाइड का यूरल देने के जिसे मान लेजिए मैं यहां पर एक चोटा से विपसाइड पर जाता हूं क्यों मेरा यह जैसे यहां पर मैं लिखाder और इस बिकी पिडिया के में देखता हूं तो बिकी पिडिया में मुझे हुरालिस्ट देख रहा है मुझे इस data को power via भी चाहिए ताकि मैं resist कर सको तो मैंने इसको copy किया और copy करने के बाद power via के इस भी गया और इसको paste कर दिया इस तो time लेता है न्या लखिए गाए तो यह क्या करेगा कि बेपेस पर जितने भी table है जितने भी tables है उसको करेगा इसे document बताया कि किसको करना html है टेबल को इसने किया है और table के numbers साथ है table 0 and table 1 जो भी इसके webpage पर table होगा एक table तो आपको दीख रहा ना table को मतलब यह table है जिसमें heading होता है और नीचे भी एक table था एक और table नीचे था उसको लिया है इसने दो टेबल इसने लिया है तो table 0 चाहिए हमें table 0 को select किया और यहाँ पर load कर जाए यह आपका data यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका table 0 दिख रहा है किसी website का data इस तरह से आप ला सकते है रैंकिंग कंट्री वाई रीजन बगर बगर आप कर सकते हैं ठीक है तो आप डेटा कर सकते हैं तो आप डेटा कर सकते हैं वेब से तो वेब से एक डेक ने करना आपको आ गया उसके बाद यहाँ पर other services में और भी चीज़े say sharepoint भी ओडेटा फीड है directive बगरा है Microsoft Exchange से डेटा ले सकते हैं कोई R script लिखा हुआ है या Python की script आपने लिखी है हुँ भी आप ले सकते हैं कोई ODBC या OLEDB databases है उसको आप ले सकते हैं अब कोई blank query लिखना चाहते हैं तो blank query को भी connect किजिएगा अब यहां पर आपके पास QD connection खुल दाता है ठीक है अब यहां पर अपनी हिसाफ से जो QD लिखना है लिख सकते हैं इसके बारे हम आगे classes में आपके साथ discuss करेंगे इसे आप function लगाना है इसे table का formula या filter का formula लगाना है यहां पर लगा सकते हैं यहां पर लगा सकते हैं फॉल्वर से ले सकते हैं बहुत सारी चीज में आपको दिख़़ा हुगा है यहां से उठास कोई ठीक है तो अपनी हिसाफ से कोई QD लिख सकते हैं यह चीजी हम आपको सिखाएंगे उस समझी आए तो डेटा कनेक्टिविटी समझे में आपको अब हम कल की क्लास में आपको बताएंगे इस डेटा कनेक्ट कनेक्ट करके रिपोर्ट डेटा कनेक्ट करने के बाद हम अपने विजलाजेशन कैसे इस्तमाल करते हैं उसका एक दम भी देंगे फिर हम कुछ दिनों के लिए मुब हो जाएंगे डेटा कैल्कुलीशन पर और इसमें हम तरीटा सो फॉर्मले सिखेंगे तो वापस समाएंगे अपने इस पर विजलाजेशन पर और बनाना सिखाएंगे अपको ठीक है तो इसकी प्रैक्टिस करते रहे है और कोई डाउट होगा और पॉल करने से रहा है ओके बाई मिसका है कल्ब थैंक्यू